Hello and welcome back to Kiran's commerce zone. दोस्तों, जैसे मैंने प्रॉमिस किया था कि नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए मैं MCQs लेके आऊँगा, तो आज मैं फिर से MCQs लेके आया हूँ। आ, क्योंकि आपके लिए जो है वो MCQs ही जो है वो मेन है, क्योंकि आ, जो भी आप पढ़ोगे आ, उसमें आपका सब्जेक्टिव पोर्शन तो है नहीं, आपका तो ऑब्जेक्टिव है, तो ऑब्जेक्टिव्स में आपको तो सिर्फ MCQs आएंगे। तो I hope आपने जो मैंने JOURNAL ENTRIES करवाई थी या उससे पहले जो इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग करवाई है वो आपने अच्छे से पढ़ा हुआ है, तभी आप इसको सॉल्व कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों ये कुछ MCQs हैं जिसमें पहला है क्रेडिट मीन्स, क्रेडिट का क्या मतलब है। दोस्तों आपको जो लास्ट वीडियो मैंने बताया था, जिसमें मैंने बताया था कि assets, expenses, liabilities, capital incomes को हम कैसे डेबिट क्रेडिट करेंगे, कैसे देखेंगे उनकी इंक्रीज डिक्रीज, किसकी इंक्रीज डेबिट होती है, किसकी डिक्रीज क्रेडिट होती है, ये सारी चीज़ें मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताई थी। अगर आपने वो की है तो आपको ये समझ आ जाएगा। क्रेडिट मीन्स, क्रेडिट का क्या मतलब है, इंक्रीज इन एसेट। दोस्तों एसेट के लिए मैंने आपको बताया था कि जब भी मैंने दो कॉलम बनाए थे डेबिट क्रेडिट, एसेट जब भी इंक्रीज होते हैं तो वो डेबिट में आते हैं और जब डिक्रीज होते हैं यानी माइनस होते हैं तो क्रेडिट में आते हैं। तो क्रेडिट का मतलब यहाँ पे क्या है, इंक्रीज इन एसेट नहीं, क्रेडिट का मतलब होता है डिक्रीज इन एसेट, तो माइनस में आते हैं, इसलिए पहला आंसर नहीं है। दूसरा इंक्रीज इन लाइबिलिटी, लाइबिलिटी जब इंक्रीज होती है तो क्रेडिट में आती है। तो दोस्तों लाइबिलिटी का मैंने बताया था कि लाइबिलिटीज जो हैं वो हमेशा उल्टा, लाइबिलिटी जब इंक्रीज होती हैं तो क्रेडिट में आती हैं और डिक्रीज होती हैं तो डेबिट में आती हैं। तो right answer is increase in liability, कि लाइबिलिटी जब इंक्रीज होती है तो क्रेडिट में आती है। ये मैंने आपको वीडियो में दिखाया हुआ है, जिसने नहीं पढ़ा लेक्चर पीछे जाके इससे पहले वाला लेक्चर देख लें आप, आपको सारा समझ आ जाएगा। इसके बाद डिक्रीज इन लाइबिलिटी, लाइबिलिटी जब डिक्रीज होती है तो वो क्रेडिट नहीं होती दोस्तों, वो डेबिट होती है। और नन ऑफ this, तो खैर इसमें से कोई है नहीं। So the right answer is increase in liability. Next, withdraw goods for personal use. अगर आपने पर्सनल यूज के लिए विड्रॉ गुड्स विड्रॉ की, is credit to, वो हम उस, उस, उस केस में हम किसको क्रेडिट करेंगे? जब हम पर्सनल यूज के लिए गुड्स विड्रॉ करते हैं तो हम किसको क्रेडिट करते हैं? आपको JOURNAL ENTRIES याद होगा, अगर हम पर्सनल यूज के लिए गुड्स विड्रॉ करते हैं तो हम डेबिट करते हैं ड्राइंग्स को। को याद होगा ड्राइंग्स को हम डेबिट करते थे, और हमने क्योंकि गुड्स विड्रॉ की तो हम किसको क्रेडिट करेंगे? परचेज को, क्योंकि हमारा जो एसेट है वो डिक्री, गुड्स हमारी एसेट्स ही हैं, तो हमारा एसेट क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। जब हम अपनी गुड्स अपने लिए विड्रॉ करते हैं तो हमारे बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारा जो गुड्स हैं उनकी वैल्यू डिक्रीज हो जाती है या वो एसेट हमारा डिक्रीज हो जाता है। और डिक्रीज इन एसेट हमें हमेशा हम क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। मैंने अभी आपको बताया था एसेट्स की इंक्रीज डेबिट, लेकिन डिक्रीज कहाँ आती है, क्रेडिट में। So Withdraw goods for personal use, हम किसको क्रेडिट कर रहे हैं? परचेज को। तो यहाँ पे first answer is drawings. Drawings हमेशा डेबिट में आती हैं, ये रॉन्ग है। बी कैपिटल, कैपिटल तो जब भी क्रेडिट होती है तब कैपिटल क्रेडिट में आती है, जब भी कैपिटल इंक्रीज होती है तब कैपिटल क्रेडिट में आती है। So this answer is also wrong. C is purchase, तो राइट आंसर इज परचेज। तो जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था कि अगर आपको JOURNAL ENTRIES बनानी आती होंगी तब आपको ये MCQs भी आएंगे। तो मैंने कहा था कि JOURNAL ENTRIES बनाना नहीं पूछेंगे, उनके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं। So the right answer is C यानी परचेज। कैश, कैश तो तब है जब इंक्रीज होती है तो डेबिट होती है और जब डिक्रीज होती है तो क्रेडिट। तो यहाँ तो कैश की हम बात ही नहीं कर रहे, हम गुड्स की बात कर रहे हैं। चलिए दोस्तों, next is the process of recording is done. हम रिकॉर्डिंग कब करते हैं दोस्तों? इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग में मैंने बताया था कि हम सबसे पहला जो काम करते हैं जब बिजनेस में कोई भी ट्रांजैक्शन यानी लेन देन होता है, सबसे पहला काम हम उसको रिकॉर्ड करते हैं। तो ये रिकॉर्डिंग कब की जाती है? First is two times a year, साल में दो बार। B is once a year, साल में एक बार। C frequently during the year, मतलब साल में ये होती रहती है, फ्रीक्वेंटली मतलब कभी भी। And D at the end of the accounting year. दोस्तों हम कोई भी जो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करते हैं, जिस समय वो ट्रांजैक्शन हुई, जिस डेट को वो ट्रांजैक्शन हुई, हम उसी डेट को उसका रिकॉर्ड रखते हैं। तो इसमें ऐसा बिल्कुल नहीं है कि वंस इन ईयर या to in twice in year. इसमें जब भी आपकी ट्रांजैक्शन, आपके आपके बिजनेस में कोई ट्रांजैक्शन होगी, आपको उसी वक्त उसको रिकॉर्ड करना है। तो right answer is C, frequently during the year, year में कभी भी जब भी वो ट्रांजैक्शन होगी। चलिए दोस्तों, next is changes in the capital account of a proprietor may occur due to. हमारी जो प्रोपराइटर हो गया ओनर, ओनर की कैपिटल में चेंजेस कब आती हैं, यानी जो ओनर ने पैसा लगाया है, कैपिटल लगाई है, उसमें कब कब चेंज आती है। दोस्तों first answer is profit earned, this is the right answer कि मान लो आपने किसी बिजनेस में एक लाख रुपया लगाया और आपको दस हज़ार का प्रॉफिट हुआ, तो आपकी कैपिटल कितनी हो गई? एक लाख आपने जो इन्वेस्ट किया था प्लस दस हज़ार उसमें प्रॉफिट आ गया, तो कुल हो गई एक लाख दस हज़ार। तो कैपिटल चेंज हुई, ये भी एक रीज़न है। बी लॉसेज इनकर्ड, तो दोस्तों जिस तरह से जब प्रॉफिट होता है वो कैपिटल में ऐड हो जाता है, वैसे ही लॉस हम कैपिटल में से माइनस कर देते हैं। हम कहते हैं कि एक लाख हमने कैपिटल लगाई थी, दस हज़ार का लॉस हो गया, तो कैपिटल कितनी रहेगी? नब्बे हज़ार, नाइन्टी थाउजेंड। तब भी हमारी कैपिटल जो है वो चेंज होगी। कैपिटल इंट्रोड्यूस्ड, अगर हम और कैपिटल लगाएं, मान लो एक लाख लगाया था, बाद में हमें और ज़रूरत पड़ी, हमने बीस हज़ार और लगाया, तो कैपिटल कितनी होगी? एक लाख बीस हज़ार, तब भी चेंज हुई। डी ऑल ऑफ अबव, इन सब के कारण, तो आपने देखा कि इन सब के कारण हमारी जो कैपिटल है वो चेंज हो रही है। तो क्वेश्चन हमारा यही था कि जो ऑनर है उसकी कैपिटल कब कब चेंज होती है। तो प्रॉफिट जब होता है तब भी चेंज होती है, लॉस होता है तब भी चेंज होती है, जब एडिशनल कैपिटल लगाते हैं तब भी चेंज होती है। तो answer D is all of above, D is the right answer. चलिए दोस्तों, next is sales made to a made to Sadiq on credit should be debited to. हमने सादिक, किसी का नाम है, उसको उधार में गुड्स बेची, उस केस में हम किसको डेबिट करेंगे? दोस्तों ये JOURNAL ENTRIES में कराव करवा चुका हूं। जब हम कोई चीज़ उधार पे बेचते हैं तो जिसको हमने बेची, यहाँ पे आ, सादिक है जिसको हमने गुड्स बेची, हमारे लिए एक तो वो पर्सनल अकाउंट तो रूल लगेगा ही, लेकिन वो हमारे लिए एक एसेट का काम करता है, वो हमारे लिए एक एसेट है, आ, वो हमारे लिए डेटर है। डेटर वो यानी जिसको हमने गुड्स बेची, और मैंने आपको बताया था जब भी हमारे एसेट्स इंक्रीज होंगे तो वो डेबिट होंगे। तो जब हम उधार में चीज़ बेच रहे हैं it means हमारे जो डेटर्स हैं वो इंक्रीज हो रहे हैं। तो हमारी जो JOURNAL ENTRIES बनती है वो ये बनती है Sadiq debit, Sadiq account debit to हमने गुड्स बेची तो सेल्स। तो क्वेश्चन ये था कि जब भी हमने किसी को सेल करेंगे, यहाँ पे हमने सादिक को सेल की है क्रेडिट में, हम किसको डेबिट करेंगे? तो दोस्तों आपने देखा हमने किसको डेबिट किया, सादिक को। तो पहला था अकाउंट्स पेएबल। अकाउंट्स पेएबल का मतलब होता है जो आपने पैसा देना है, लेकिन हम तो यहाँ बेच रहे हैं चीज़ उधार पे, हमने तो पैसा लेना है। So wrong answer. B, cash को हम डेबिट नहीं कर सकते क्योंकि कैश हम तब डेबिट करते हैं जब हम उसको कैश में कोई चीज़ बेचेंगे, मतलब जब हम उनसे कैश लेंगे तो सादिक की जगह फिर उसका नाम आ जाता है जिससे हम कैश ले रहे हैं, तो कैश अकाउंट हो जाएगा, तो ये भी गलत है। सादिक क्योंकि हम उधार में बेच रहे हैं तो यहाँ पे हम कैश की जगह नाम लिखेंगे। जब भी हम किसी को उधार में कोई चीज़ बेचेंगे, सेल करेंगे, तो कैश की जगह उसका नाम जो होता है उसको हम डेबिट करते हैं। तो right answer is Sadiq. Sadiq. D sale, sale तो हमेशा क्रेडिट में आती है, चाहे वो कैश में हो या क्रेडिट में, तो सेल्स यहाँ का राइट आंसर नहीं है। So right answer is the C. चलिए दोस्तों next, in which order transactions are recorded, किस ऑर्डर में हम ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं? First is chronological, B alphabetical, C both A and B, D none of these. दोस्तों हम कोई भी ट्रांजैक्शन जो है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में रिकॉर्ड करते हैं, यानी इन ऑर्डर ऑफ अकरेंस, जब जब वो ट्रांजैक्शन हुई डेट के हिसाब से। ऐसा नहीं होता कि आज एक ट्रांजैक्शन हुई, आप कल वाली पहले रिकॉर्ड करो आज वाली पहले। इन ऑर्डर ऑफ अकरेंस है, इन ऑर्डर ऑफ अकरेंस मतलब जब जब वो ट्रांजैक्शंस होती हैं तो डेट के हिसाब से हमें रिकॉर्ड करना पड़ता है, उसको कहते हैं क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। अल्फाबेटिकली तो नहीं रिकॉर्ड करते, ना ही वो दोनों। तो हमारा जो राइट आंसर इसमें है that is A. Next is which of the following account increase with debit. इनमें से कौन सा अकाउंट जो है वो इंक्रीज होगा जब हम डेबिट करेंगे? दोस्तों आपको रूल्स तो पता होंगे, डेबिट क्रेडिट ये मैंने कल करवाया था। कैपिटल का क्या है कि कैपिटल कब इंक्रीज होती है जब हम उसको क्रेडिट करते हैं, और कब डिक्रीज होती है जब उसको डेबिट। तो क्वेश्चन ये है which of the following account increase with debit, इसमें से कौन सा अकाउंट है जो डेबिट करने से इंक्रीज होगा, लेकिन कैपिटल तो डिक्रीज होती है डेबिट करने से। रिजर्व, दोस्तों रिजर्व भी पार्ट ऑफ प्रॉफिट है, यानी रिजर्व यानी वो पैसा जो हमने फ्यूचर के लिए रख दी है। जनरली हम अपनी अपनी लाइफ में, पर्सनल लाइफ में भी क्या करते हैं, कुछ पैसा जो हमें आता है उसमें से कुछ खर्च कर देते हैं, कुछ फ्यूचर के लिए रख लेते हैं। ऐसे ही बिजनेस में भी ऐसा होता है कि जो आपके पास प्रॉफिट आया उसका कुछ हिस्सा आप रिजर्व रख लेते हो, यानी उसको आप खर्च नहीं करते हो तो उसको रिजर्व बोलते हैं। तो रिजर्व जब भी हम उस रिजर्व में कुछ प्रॉफिट रखेंगे तो आपका रिजर्व इंक्रीज होगा। तो जब भी रिजर्व इंक्रीज होता है तो वो आपका क्रेडिट होता है। तो रिजर्व भी आपका जब इंक्रीज होगा क्रेडिट होगा। लेकिन यहाँ बात किसकी कर रहे हैं, डेबिट की, तो रिजर्व भी आंसर गलत है। एक्सपेंस, तो एक्सपेंस के लिए आपको याद होगा मैंने कल कहा था जब भी एक्सपेंस इंक्रीज होते हैं तो वो डेबिट होते हैं, जब भी एक्सपेंस इंक्रीज होंगे तो डेबिट में आते हैं और एक्सपेंस डिक्रीज होंगे तो credit. So right answer is expense. D part था रेवेन्यू, रेवेन्यू मतलब इनकम, लेकिन इनकम भी जब इंक्रीज होती है तो आपको याद होगा मैंने कहा था इनकम इंक्रीज होगी तो क्रेडिट मतलब प्लस मतलब क्रेडिट आएगी, क्रेडिट में आएगी। तो यहाँ पे जो रेवेन्यू है वो भी इसका गलत आंसर है। So right answer is expenses. Next is commission received is an example of. हमें कमीशन मिली, ये किस चीज़ की एग्जाम्पल है, मतलब ये किस चीज़ में आएगी, रियल अकाउंट में, पर्सनल में, नॉमिनल में या नन ऑफ these. दोस्तों कमीशन हम चाहे रिसीव करें या पे करें, ये हमारे लिए एक्सपेंस या फिर इनकम है। अगर रिसीव कर रहे हैं तो वो हमारे लिए इनकम है, अगर पे कर रहे हैं तो वो एक्सपेंस है। और जितनी भी इनकम्स और एक्सपेंसेस और लॉसेज और गेन्स, ये सारे के सारे हम किस में रिकॉर्ड करते हैं, नॉमिनल अकाउंट में, क्योंकि रियल अकाउंट में तो हम एसेट्स की ट्रांजैक्शन लेते हैं, पर्सनल अकाउंट में किसी के नाम से जुड़ी हुई ट्रांजैक्शंस, तो नॉमिनल अकाउंट में क्या लेते हैं हम, इनकम और एक्सपेंसेस की ट्रांजैक्शन। तो यहाँ पे कमीशन रिसीव हमारी इनकम है तो वो हम नॉमिनल अकाउंट में लेंगे। Next is discount given at the time of sale और परचेज is called. जब हम कोई चीज़ बेचते या फिर खरीदते हैं उस वक्त हमें जो डिस्काउंट, हम किसी को जो डिस्काउंट देते हैं या फिर लेते हैं उसको क्या बोलते हैं, first option, option is cash discount. ये गलत है दोस्तों, मैंने इसको सर्कल कर दिया, ये गलत है क्योंकि कैश डिस्काउंट हमें तब मिलता है या हम किसी को तब पे कर, करते हैं जब हमें कोई पेमेंट करता है या हम किसी को पेमेंट करते हैं, at the time of making payment. मैंने आपको बताया था ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट में फ़र्क, कि कैश डिस्काउंट तब हमें मिलता है या हम किसी को देते हैं कि जब विद इन स्पेसिफाइड हमें पीरियड, विद इन स्पेसिफाइड पीरियड हमें पेमेंट मिलती है या फिर विद इन स्पेसिफाइड पीरियड हम किसी को पेमेंट करते हैं, तो तब हमें जो डिस्काउंट मिलता है that is called cash discount. और जब हम कोई गुड्स सेल या परचेज करते हैं at the time of sale और परचेज, उस वक्त हमें जो डिस्काउंट मिलता है या हम देते हैं उसको हम बोलते हैं trade discount. So right answer is trade discount. Last is identify the item of revenue from operation of a financial enterprise. कहता है इसमें से बताओ कौन सी यहाँ पे जो आइटम है, ये चार ऑप्शंस हैं, इनमें से कौन सी है जो किसी फाइनेंशियल एंटरप्राइज के लिए, फाइनेंशियल एंटरप्राइज किसे कहते हैं दोस्तों, ऐसी कंपनीज जो लोन देती हैं, यानी बैंकिंग या नॉन बैंकिंग कंपनीज हो गई। तो कहता है बताओ इनमें से कौन सी ऐसी, चारों में से कौन सी ऐसी ऑप्शन है जो किसी फाइनेंशियल एंटरप्राइज के लिए रेवेन्यू है, revenue from operation, revenue from operation मतलब जो अपने बिजनेस से वो जनरेट कर रही है। तो दोस्तों first is interest earn, second is sale of goods. दोस्तों ये, ये जो फाइनेंशियल एंटरप्राइजेस होती हैं इनका काम गुड्स को सेल परचेज करना नहीं होता, ये क्या करती हैं, लोन देती हैं और बदले में इंटरेस्ट लेती हैं। तो sale of goods is the wrong answer. Service, ये सर्विस भी रेंडर नहीं करती हैं।
नन ऑफ दिस तो हो नहीं सकता। तो फाइनेंशियल एंटरप्राइज क्या करती है, लोन देती है, और लोन पे उन्हें क्या मिलता है, interest. So right answer is interest on on loans. दोस्तों ये थे कुछ MCQs। नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा अकाउंटिंग इक्वेशन पे, वो भी इंपॉर्टेंट है, उसके भी MCQs आ सकते हैं, वो नेक्स्ट वीडियो में उस पर लेके आऊँगा। और दूसरी चीज़ दोस्तों की आ, कई स्टूडेंट्स की ये कंप्लेंट रहती है कमेंट सेक्शन में कि आ, हमें क्लियर नहीं दिखता, तो आप अपना जो यूट्यूब चैनल ने अभी अपने जो एच डी वो है वो हटा दिया हुआ है, आप ऐसा कर सकते हो कि अपना 440 पे लेके आ सकते हो पिक्सल, आप सेटिंग में जाके फोर फोर्टी पे लेके आएँ। अभी बाय डिफ़ॉल्ट शायद आप 144 पिक्सल्स पे देख रहे हैं, तो उसको बढ़ा के 440 पे ले आएँ, तो आपको बिल्कुल पीछे जो मैं लिखवा रहा हूँ वो सारा क्लियर दिखेगा। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। फॉलो करें मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे, साथ ही साथ मैं अपना व्हाट्सएप नंबर भी वहाँ पे ड्रॉप कर रहा हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो अगर आपको कोई ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेस के बारे में भी पूछना है तो आप मुझे वहाँ पे भी पूछ सकते हो। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू वेरी मच.